नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NEWS 21 में। रायसिंह नगर में यातायात पुलिस की ओर से सोमवार को विभिन्न गौशाला में बाजार में निराश्रित घूम रहे पशुओं के गले में रेडियम रिफ्लेक्टर पट्टियां बांधी गई। यातायात प्रभारी इंद्रजीत जानी के नेतृत्व में ग्राम पंचायत बाला राजपुरा के पूर्व सरपंच मोहनलाल मोतीराम गुदारा कीकरवाली की मौजूदगी में कृष्ण कन्हैया गौशाला व स्वयं सेवकों के सहयोग से मुख्य बाजार में मार्गों पर गौवंश के गले में रेडियम रिफ्लेक्टर पट्टियां बांधी गई ताकि रात के अंधेरे में वाहन चालकों को और जानवरों को दूर से दिखाई दे जाने पर होने वाली दुर्घटनाओं से बचा जा सके। रायसिंह नगर से राजू शर्मा की रिपोर्ट। आसींद के शंभूगढ़ थाने के अंतर्गत रघुनाथपुरा निवासी सत्रह वर्षीय बालक कन्हैया लाल गुर्जर की कल हाईटेंशन लाइन की चपेट में आ जाने से मौत हो गई। मामले में नया अपडेट आया है कि ग्रामीण बिजली विभाग के अधिकारियों को सस्पेंड करने की अब लगातार मांग कर रहे हैं। गुर्जर समाज सहित परिजनों ने शव के साथ विरोध प्रदर्शन करते हुए कहा कि जब तक बिजली विभाग के अधिकारियों को सस्पेंड नहीं किया जाएगा तब तक शव को आसींद मोर्चरी से नहीं उठाएंगे। आसींद से परमवीर सिंह कटार की रिपोर्ट। डीडवाना विधानसभा क्षेत्र के नजदीकी गांव कोलिया के नागौर रोड जाने वाले मार्ग पर ट्रैक्टर ट्रॉली और डंपर चालक के बीच भिड़ंत हो गई। घायलों को 108 एम्बुलेंस पायलट राकेश कुमार व ईएमटी अमरचंद के द्वारा तुरंत राजकीय बागड़ जिला अस्पताल पहुंचाया गया, जहां पर डॉक्टर ने शंकर सिंह और ख्याली राम को मृत घोषित कर दिया। वहीं गंभीर रूप से घायल विजय भाकर का प्राथमिक उपचार कर हायर सेंटर रेफर कर दिया। हादसे की सूचना पर डीडवाना थाना पुलिस मौके पर पहुंची और सारे घटनाक्रम की जानकारी ली। डीडवाना से मोहम्मद साकिर की रिपोर्ट। डूंगरपुर जिले के बिछीवाड़ा पंचायत समिति अंतर्गत तलैया के राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय में नवनिर्मित कक्ष का लोकार्पण बतौर मुख्य अतिथि विधायक गणेश घोघरा के कर कमलों द्वारा किया गया। विधायक मद से स्वीकृत चौदह लाख की लागत से बने कक्ष के उद्घाटन पर स्थानीय ग्रामीणों ने बड़े ही जोश के साथ ढोल नगाड़ों की थाप पर विधायक गणेश घोघरा सहित कांग्रेस के कई कार्यकर्ताओं का फूल मालाओं से स्वागत किया। डूंगरपुर से सादिक अली की रिपोर्ट। एक तरफ जहां लोग पीने के पानी के लिए कई जतन करते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ मांडलगढ़ में चंबल पेयजल परियोजना के कार्मिकों की घोर लापरवाही का मामला सामने आया है। यहां पर गेनोली पंचायत के धाकड़ेखेड़ी गांव में पेयजलापूर्ति के लिए उच्च क्षमता वाली पानी टंकी रोजाना ओवरफ्लो हो रही है। ग्रामीणों ने बताया कि चंबल पेयजल परियोजना के कर्मचारी लापरवाही बरत रहे हैं। टंकी ओवरफ्लो होने के बाद भी कई घंटों तक वाल्व को बंद नहीं किया जाता। पीने का पानी बेकार चला जाता है, जिससे कि बिजली खपत के साथ पेयजल का भी नुकसान हो रहा है। ये सिलसिला पिछले कई दिनों से चल रहा है और इस मामले के ग्रामीणों ने जिम्मेदार अफसरों को भी शिकायत की, लेकिन पानी बचाने के बजाय बर्बाद किया जा रहा है। ग्रामीणों ने लापरवाह कार्मिकों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। मांडलगढ़ से पीरू मंसूरी की रिपोर्ट। उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने जर्मनी प्रवास के दौरान जर्मन इंडियन बिजनेस फोरम के तत्वावधान में म्यूनिख में बसे एनआरआई राजस्थानी समुदाय से मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के साथ मुलाकात की। डेप्यूटी सीएम ने अपने संबोधन में एनआरआई बंधुओं को राजस्थान के विकास में सहयोग के लिए आमंत्रित किया और राइजिंग राजस्थान सम्मेलन में भाग लेने के लिए प्रेरणा भी दी। जयपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।
जो बिजनेस वर्ल्ड है उसमें तो मैं मानती हूँ कि जितने भी बड़े बिजनेस नाम हैं, बड़ी फैमिलीज हैं, वो ज्यादातर राजस्थान से ही निकली हुई।
और उन्होंने ना पूरे देश में अपना नाम बहुत बड़ा बिजनेस एस्टैब्लिश किया, इंडस्ट्री एस्टैब्लिश की, पूरे विश्व में एस्टैब्लिश की। लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि वो फिर से जो अपने बैक टू रूट्स की जब हम बात करते हैं, अपने वापस जड़ों में वापस आना, वापस अपनी धरती पे वापस लौट कर वो चीज अपने घर में वापस से एस्टैब्लिश करना, वो मुझे लगता है कहीं ना कहीं नहीं हुआ है। राजस्थान हर प्रकार से, चाहे हमारी हिस्ट्री के बारे में, हम इतिहास के बारे में बोलें, हमारे हमारी संस्कृति के बारे में हम लोग कहें, हमारे कल्चर के बारे में कहें, हम हमारे टूरिज्म के बारे में बात करें, हमारी एग्रीकल्चरल इंडस्ट्री के बारे में बात करें, नेचुरल रिसोर्सेज की बात करें, ये सब कुछ बहुत है राजस्थान में, पोटेंशियल बहुत बड़ा है।
सोजत तहसील की टेंट किराया व्यवसाय समिति के नवगठित कार्यकारिणी के पदाधिकारियों का शपथ ग्रहण समारोह मोड़ भट्टा के पास स्थित श्रीराम वाटिका में आयोजित हुआ। कार्यक्रम में पाली जिले के टेंट व्यवसाय से जुड़े लोग बड़ी संख्या में शामिल हुए और सोजत तहसील के नए अध्यक्ष प्रकाश गहलोत घांची सहित सभी पदाधिकारियों का गर्मजोशी से स्वागत किया गया। समारोह में विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन हुआ और जोरदार आतिशबाजी भी की गई। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथियों में नगरपालिका चेयरमैन प्रतिनिधि जुगल किशोर निंकुम, अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश रामदेव सिंह शामिल थे। सोजत सिटी से नथाराम बोराणा की रिपोर्ट। खेड़ली कस्बे के सीमावर्ती ग्राम गांव समूची में आज दोपहर अज्ञात कारणों के चलते चारे में भीषण आग लग गई। आग लगने से चारों तरफ अफरा तफरी फैल गई और इस आग से समीप एक पेड़ पर बंधी भैंस भी जलकर मर गई। वहीं आसपास ग्रामीणों ने बड़ी मुश्किल से आग पर काबू पाया। ग्रामीणों ने कई बार सरपंच को फोन किया, लेकिन सरपंच ने फोन नहीं उठाया। आक्रोशित ग्रामीणों ने सरपंच और जनप्रतिनिधियों पर अनदेखी और अनसुनी करने का आरोप लगाया। खेड़ली से अखिलेश शर्मा की रिपोर्ट। गंगापुर सिटी जिले के नादोती उपखंड के तिमावा गांव में प्राचीन गोपाल गुफा पर तीन दिवसीय शरद पूर्णिमा महोत्सव का शुभारंभ वृंदावन के संत राम सुमिरन दास, गोपाल गुफा संत राधा किशन दास महाराज व सरपंच राजेंद्र घाटोली द्वारा ठाकुर जी की आरती उतारकर किया गया। प्रथम दिवस महारस कृष्ण जन्म और मोर भगवान की लीलाओं का मंचन हुआ। इस दौरान समिति अध्यक्ष धर्म सिंह मीणा, कोषाध्यक्ष लक्ष्मी नारायण मीणा, सरपंच राजेंद्र मीणा घाटोली आदि मौजूद रहे। सत्रह अक्टूबर को गोपाल गुफा पर राम जानकी मंडल गंगापुर सिटी द्वारा दर्जनों जीवंत झांकियां लगाई गई तथा मां शारदा कला केंद्र गंगापुर सिटी के ख्याति प्राप्त कलाकार सांस्कृतिक भजनों पर प्रस्तुतियां देंगे। गंगापुर सिटी से भगवान जांगिड़ की रिपोर्ट। अब खबर सिरोही से है, जहां पर जिले के मंडार पुलिस ने नाकाबंदी के दौरान अवैध गांजा बरामद किया और इस बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया। थाना अधिकारी रविंद्र पाल सिंह राजपुरोहित ने बताया कि माटासन सरहद पर नाकाबंदी के दौरान एक संदिग्ध कार को रुकवाकर चेकिंग करने पर उसमें गांजा पाया गया। कार में अवैध गांजा परिवहन करने पर कार सहित पालनपुर निवासी अब्दुल मैमन को गिरफ्तार किया, तो वहीं कार से कुल तैंतालीस किलोग्राम गांजा भी बरामद किया गया। सिरोही से ब्यूरो रिपोर्ट।
कल दिनांक चौदह तारीख को शाम को मंडार हल्का क्षेत्र में मंडार थानाधिकारी श्री रविंद्र पाल सिंह जी द्वारा माटासन सरहद के पास एक पालनपुर निवासी अब्दुल गनी को अवैध गांजा परिवहन करते हुए गिरफ्तार किया गया था और करीबन तियालीस किलो गांजा बरामद हुआ है और प्रकरण दर्ज किया गया और अभी अनुसंधान जारी है।
और इसी खबर के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।